कि अगया अगया एक्साइब बोड नेक्स्ट हम star कर रहे हैं एक्सायज 8.4 सबसे पहले हम इसका करेंगे एक्जाम्पल no.12 ठीक है तो यह एक्साइज दो है आपको sequence में करोगा ऐसा नहीं कि सारे example में पहले करऊंगा सारे questions में पहले करऊंगा ठीक है पहले example करऊंगा उस related questions क्योंकि पहले हमारा basics clear होना strong ठीक है हम एकदम से अप नहीं जाएंगे ठीक है step to step चलेंगे exercise में ठीक है सीखेंगी की कैसे questions को solve किया जाता है ठीक है तो सबसे पहला जो question है वो इसमें given बने एक्जाम्पल नमबर 12 जो है एक्सप्रेस रिश्यो को से टेंजेंट एंड सीकेंट एंड इन ट्रम्प्स ओफ साइन ए क्या करना है मुझे मुझे को से को ठीक है टेंजेंट एको और सीकेंट एको साइन एकी फॉर्म में लिखना है ठीक है मतलब क्या है कि मुझे जैसे इसने बोला कि cause A है तो cause A के equal to में सिर्फ ट्रम किसकी होना चाहिए A की trigonometric ratio होना चाहिए कौन सा sign उसके साथ कोई numerical हो सकता है plus minus root square कुछ भी हो सकता है वो matter नहीं करता लेकिन sign के इलावा कुछ और यहां नहीं होना चाहिए trigonometric ratio में बस यह ध्यान रखना है मुझे ठीक है तो सबसे पहला मुझे express करने cause A को किसकी form में sign A की form में देखो कैसे करेंगे इसके लिए मुझे identities का पता होना चीज़ सबसे पहली जो identity हमने की थी वो था हमारा sign square A plus cause square A is equal to 1 मैंने बताया था यह angle कुछ भी हो सकता है it may be theta, it may be 67, 35, A, B, C, D कुछ भी हो सकता है ठीक है तो वो matter नहीं करता है अब मुझे किसकी value चाहिए मुझे चाहिए cos A की value किसकी form में sign की इसको उदर ले जाता हूं cos को में देखता हूं तो this is cos square A is equal to क्या होगा 1 और यह sign जब उदर जाएगा तो minus का sign square A कुछ ऐसा ही हो जाएगा मुझे सिर्फ ची cos की, मुझे cos square की नीची है तो square जब उदर जाता है तो क्या होता है? root तो this is cos A किसके इकल हो जाएगा? root of 1 minus sign square A this is your first answer यह आपका पहला answer आगया इसने बोलता कि cos A को क्या करना है? मुझे express करना है किसकी form में? sign की form में, ठीक है? तो cos A का answer sign में क्या sign के अलाव कोई trigonometric issue है यहाँ पे? नहीं है, इसका मतलब मेरा answer सही है उसके बाद बोला, इसने second A को sorry, tangent A है मेरे पास second है मेरा tangent A किसकी form में चाहिए? मुझे चाहिए सिरफ sign की form में तो ठीक है? तो मैंने आपको एक formula बताया था कि tangent A किसके एककोल होता है? यह होता है sign A divided by cos A के ठीक है? मैंने आपको बोलता है tangent A किसके एककोल होता है? sign A divided by cos A के ठीक है? अब मुझे ये चाहिए सिर्फ sign की form में तो इस sign से तो मुझे कोई problem नहीं है क्या मुझे इस cause से problem है हाँ मुझे इस cause से problem है तो इस cause की जगह कुछ मैं कुछ sign वाले चीज़ लेख सकता हूँ अभी हमने solve किया था कि cause equal to क्या होता है one minus sign square a का whole root तो मैं इसको लिख सकता हूँ sign a तो मेरा as it is रहेगा whole divided by root of cause a की जगह मैं कहा लिख दूँआ one minus sign square a ये मेरा मिल गया second answer तीसरा पार्ट इसने बोला बताओ second a क्या होगा second a किसकी form में करना है sign की form में अब मुझे एक चीज़ पता है मैंने आपको करवाया था कि second theta जो है वो क्या होता है one by cos theta यानि cos theta का उल्टा होता है तो क्या मैं second a को one divided by cos a लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकते हैं तो one तो as it is इस cos a की value हमने निका लिख किया था root of one minus sign square a that's your answer third answer तीन उख मुझे मिल गए भी सिर्फ sign है ठीक है तो यह जब किस्वन आता है आपका यह 3 या 4 marks में आता है इसी जहानक नागर आएगा तो ठीक है 3 या 4 marks में आएगा तो यह था हमारे example number 12 ठीक है इसे हम identities के use करना सीख रहे हैं ठीक है इसके बाद हम करेंगे question number one and two उसके बाद फिर से example पर लोगेंगे example number 13 ठीक है तो अभी के लिए thank you अभी के बाद है इसके बाद है इसके बाद है